असफलता मुझे तब तक नहीं मिल सकती या फिर किसी को भी जब तक मेरे अंदर सफलता पाने की यानी सक्सेस पाने की इच्छा जो है वो मजबूत है। अगर जिस दिन आप अपने अंदर से बोल दिए कि हमसे नहीं हो पाएगा, तब आप समझ लेना सक्सेस आपके पास चलकर तो कभी आते नहीं। जब तक आप अपने अंदर विश्वास रखते हैं कि हम कर सकते हैं, तब तक सक्सेस पाने का जो जिज्ञासा है ना वो आपके अंदर जिंदा रहेगी और आहिस्ता आहिस्ता कर कर आप अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहेंगे। तो आप कभी भी अपने अंदर से कभी भी अपने आप को कमजोर नहीं समझना है। आप वो हर एक काम कर सकते हैं जो बाकी कोई कर सकता है, लेकिन उसके लिए आपके अंदर जो है वो पूरा हंड्रेड परसेंट फोकस होना चाहिए उस काम के प्रति, आपका मेहनत होना चाहिए उस काम के प्रति। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा एक बात और आप सभी को, इसके ठीक क्लास के बाद रात को साढ़े ग्यारह बजे आपका करंट अफेयर का रिवीजन क्लास पक्का होगा। मैंने शेड्यूल लगा दिया है, तो आप सभी साढ़े ग्यारह बजे क्लास ज्वाइन कर सकते हैं जो आपका करंट अफेयर का रिवीजन क्लास होता है। ठीक है, बाकी चैनल के ऊपर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का जो मॉक टेस्ट है ना, आप हमारे खुद के एप्लीकेशन success key ninety eight को डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन के ऊपर भी आप सभी दे सकते हैं। जो आपको और एक बात, आप हर एक मॉक टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मिल जाएगा। और आज कवर करेंगे हम सभी पंद्रह और सोलह मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। और बाकी कल से आपको रेगुलर सुबह साढ़े चार बजे ये जो क्लास है ना, अभी थोड़ा सा हिला हुआ है टाइम को लेकर, वो कल से सुबह साढ़े चार बजे आपको रेगुलर देखने को मिलेगा। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला क्वेश्चन है, थोड़ा फटाफट क्लास कराऊंगा, क्वेश्चन बहुत ज्यादा है तो कोशिश करूंगा कि बारह से दस मिनट के अंदर सारे क्वेश्चन को कवर करवा दूं, वो भी कट टू कट क्लियर। पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? पहला क्वेश्चन है, टेलर फ्रिट्ज को फाइनल में सीधे चरणों में हराकर मैक्सिकन ओपन, यानी यहां पर बात कर रहा है आपका टेनिस को लेकर कि टेलर टेलर फ्रिट्ज को फाइनल में हराकर मैक्सिकन ओपन जीतने वाले खिलाड़ी का नाम बताना है। तो विश्व के रैंक दो नंबर खिलाड़ी टेनिस के मामले में उन्होंने ये खिताब जीता है, जिनका नाम क्या है? राफेल नडाल, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, बलबीर सिंह कुल्लर जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह किस खेल से संबंधित थे? तो वह जो है वो हॉकी से संबंधित थे। आप सभी को पता है ओलंपिक में जब इंडिया ने हॉकी में ब्रॉन्ज मेडल जब इंडिया ने जीता था, तब ये उस टीम के जो है, इंडियन टीम के जो थे वो हिस्सा थे। बहुत बड़ा नाम है बलबीर सिंह कुल्लर हॉकी के क्षेत्र में। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि किसने दुबई, यानी दुबई जो टाइटल है, यानी यहां पर भी बात हो रहा है टेनिस का, किसने पांचवा दुबई चैंपियनशिप का खिताब जीता है, किसको हराकर? तो स्टेफनोस टिस्टिस्पास को हराकर। और ये जीता है किसने? वर्ल्ड का ये रैंक वन खिलाड़ी है टेनिस के मामले में, जिनका नाम क्या है सभी को पता है, नोवाक जोकोविक। ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है। इन्होंने किसको हराया है? तो इन्होंने हराया है आपका स्टेफनोस टिस्टिस्पास, अजीब नाम है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने छह उपकरण हायरिंग केंद्र छह उपकरण हायरिंग केंद्र का निर्माण करने के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ एक समझौते पर जो है वो डील साइन किया है? और ये साइन किया गया है आपका त्रिपुरा राज्य सरकार के द्वारा, किसके साथ? एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ छह उपकरण हायरिंग केंद्र जो है वो बनाया जाएगा त्रिपुरा में। और त्रिपुरा के सी एम कौन है? बिप्लब कुमार देव। राज्यपाल कौन है वहां के? रमेश बैस। और कैपिटल तो वो तो सभी को पता है, अगरतला। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सरकार ने भारत में एयरलाइंस को निम्नलिखित में से कौन सी उड़ान सेवा प्रदान करने की अनुमति दे दी है? यानी आप सभी को पता होगा, अभी अगर आप एरोप्लेन में जाते हैं, हवाई जहाज में, तो फोन में कोई भी सिग्नल टावर कुछ नहीं आता है। लेकिन अभी क्या है ना, अभी इसका परमिशन दे दिया गया है कि आपको जो है ना वहां पर वाईफाई की फैसिलिटी भी जो है वो अब मिलेगी, ठीक है। ये परमिशन जो है वो भारत सरकार के द्वारा मिल गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ओ ई सी डी बहुत इंपॉर्टेंट, फुल फॉर्म क्या है इसका? मैंने तो सब कुछ बताया है, जितने भी संगठन है उसका फुल फॉर्म, उसका स्थापना कब हुआ है, उसका मुख्यालय कहां पर है, उसका हेड क्वार्टर, उसके हेड कौन है। रात को आठ बजे वाले स्टैटिक जी के में जो, जो आपको चैनल पर आने के बाद स्टैटिक जी के वाले प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। ओ ई सी डी के फुल फॉर्म क्या है? तो Organisation for Economic Cooperation and Development. तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कोरोना वायरस के घातक प्रभाव के कारण ओ ई सी डी ने दो हज़ार बीस तक भारत के विकास पूर्वानुमान को घटाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? तो इनके अनुसार जो है वो पांच दशमलव एक प्रतिशत, ऑप्शन नंबर आपका बी, कितना? पांच दशमलव एक प्रतिशत। और आपका आज का पहला प्रश्न यहीं से निकलकर आ रहा है, आप सभी को कमेंट करके यह बताना है ओ ई सी डी के हेड कौन है और ओ ई सी डी का हेड क्वार्टर मुख्यालय कहां पर है। सब करवाया हुआ है। अब क्लास को कितना नोट्स बना रहे, कितना सीरियस है, आप सभी कमेंट कर इसका आंसर आप जरूर दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, जोमेटो, आप सभी को पता है ना, खाना ऑर्डर करते हैं ऑनलाइन। जोमेटो ने किस बैंक के साथ सब ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने की योजना बनाई है, जिसकी वजह से क्या होगा, अब आपको कैशबैक भी मिलेगा और लॉयल्टी मेंबरशिप का लाभ भी आप सभी जो भी कस्टमर है वो उठा पाएंगे। आपने देखा होगा ऑनलाइन खाना बुक करते हैं तो आपके वैलेट में कुछ कैशबैक भी आता है। तो ये सब चीज के लिए ना जोमेटो जो है वो किस बैंक के साथ मिलकर एक सब ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने जा रहा है? तो आर बी एल बैंक के साथ, ऑप्शन नंबर आपका डी। और आर बी एल बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो मुंबई में है। आर बी एल बैंक का टैगलाइन क्या है? तो आर बी एल बैंक का टैगलाइन है अपनों का बैंक। और आर बी एल बैंक का एम डी और सी ई ओ कौन है? तो वो है आपका विश्ववीर आहूजा। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। ऐसा नहीं है कि बैंक के बारे में आपको टैगलाइन, हेडक्वार्टर, एम डी, सी ई ओ ये सब आपको याद रखना पड़ेगा, एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, जितना भी रेटिंग अभी आपके सामने आ रहा है ना, रात को साढ़े आठ बजे वाले क्लास में मैंने अप टू डेट करवा दिया है। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एजेंसी है जो रेटिंग देती है जी डी पी को लेकर, इसके ऊपर मैंने एक स्पेशल क्लास दे दिया है और मार्च तक का अप टू डेट करा दिया है। एग्जाम से पहले एक बार देखकर जाना। फिच रेटिंग के अनुसार वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए भारत का जी डी पी का कितना अनुमान लगाया गया है? फिच रेटिंग के अनुसार, इनके अकॉर्डिंग, तो मैंने उस दिन भी बताया था चार दशमलव नौ प्रतिशत का अनुमान लगाया गया है इंडिया का जी डी पी का वित्त वर्ष दो हज़ार बीस और इक्कीस के लिए। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सी एम आई ई इनके अनुसार, इनके रिपोर्ट के अनुसार फरवरी दो हज़ार बीस में बेरोजगारी दर बढ़कर कितना प्रतिशत हो गया है? फरवरी के आगे जो बेरोजगारी दर, आप सभी को पता है इंडिया में जॉब के नाम पर, आप क्या बोलूं, आप सभी को कंडीशन पता है, जो पहले था जनवरी से पहले सात दशमलव सोलह प्रतिशत, अभी ये बढ़कर कितना हो गया है सात दशमलव अठहत्तर प्रतिशत। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने एफ बी ओ यानी फूड बिजनेस ऑपरेटर भोजन की ऑनलाइन आपूर्ति पर प्रतिबंध लगा दिया है जिसमें स्वच्छता रेटिंग नहीं है? किस राज्य सरकार ने? तो वो है आपका पंजाब, ऑप्शन नंबर आपका सी। पंजाब के सी एम कौन है? श्री कैप्टन अमरिंदर सिंह। राज्यपाल कौन है? श्री वी पी सिंह बंदोरे। और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका चंडीगढ़। अगला प्रश्न हमारे सामने, भाजपा के नेतृत्व वाले जम्मू कश्मीर निगम, जम्मू नगर निगम द्वारा प्रस्ताव पारित किया जा प्रस्ताव जो प्रस्ताव है ना वो पारित करने के बाद जम्मू एंड कश्मीर में ऐतिहासिक सिटी चौक का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ठीक है, तो वो नाम रखा गया है भारत माता चौक, ऑप्शन नंबर आपका डी। और आप सभी को पता है जम्मू एंड कश्मीर के जो उपराज्यपाल है वो कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस शहर में एक अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है? तो ये हो गया है आपका ऋषिकेश में, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य में उत्पादित गर्म गरम मसाले के बेहतर विपणन के लिए शुभंकर का अनावरण किया है। आपको नाम बताना है, मैस्कोट का नाम रखा गया है, उस नाम का है तो उसका नाम है आपका चिली चाचा, ऑप्शन नंबर आपका डी। अभी वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? कमलनाथ। राज्यपाल लालजी टंडन, कैपिटल तो वो है आपका भोपाल। अगला प्रश्न हमारे सामने, दिव्यांग कारीगरों कारीगरों और उद्यमियों के शिल्प कौशल और उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए किस शहर में एक सप्ताह का एकम उत्सव शुरू हुआ है? और यह शुरू किया गया है आपका ऑप्शन नंबर सी, नई दिल्ली में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, माइंड ट्री जो एक I T service company है उसके मुख्य परिचालन अधिकारी यानी चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के रूप में किसे नामित किया गया है, उनका नाम बताना है और उनका नाम है आपका दया पात्रा नेवतिया, ऑप्शन नंबर आपका बी। ठीक है, तो क्लास थोड़ा जल्दी कराया ताकि आपको up to up to date जो है वो मिल जाए। थोड़ा क्वेश्चन ज्यादा था, मैंने थोड़ा जल्दी भी करवाया है। तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर पंद्रह से सोलह मार्च का। अगला क्लास आपको रात को साढ़े ग्यारह बजे मिलूंगा आप सभी के साथ। और एक बात मैं आप सभी को बोल दूं कि कल से ये क्लास जो है करंट अफेयर का वो आपको अप टू डेट सुबह साढ़े चार बजे टाइमली जो है वो मिलेगा, प्रॉमिस करता हूं। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं रात को साढ़े ग्यारह बजे जनवरी के रिवीजन वाले करंट अफेयर के क्लास के साथ। ठीक है ना, चलिए।